Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो गाइज़ फर्स्टली मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, आज मेरे भाई का बर्थडे है, तो उसको बर्थडे विश करने के लिए हैप्पी बर्थडे सनी। वो पुलिस में जॉब करता है, शिमला में है उसकी ड्यूटी, वो वहीं पे अपनी वाइफ के साथ वहीं पे रहता है। तो उसको स्पेशल विश करने के लिए आज मैंने कहा चलो उसको यूट्यूब में ही विश करते हैं। तो I hope वो मेरा वीडियो देखेगा। और वो आज मैंने उसको स्पेशल वैसे विश किया है, लेकिन मैंने कहा चलो उसको आज स्पेशल फील कराते हैं। तो आ, सनी मैं तेरे लिए विश करती हूँ मेरे भाई, तू जहाँ भी हो सक्सेसफुली रहे, तेरी लाइफ में तुझे सब कुछ मिले, तू सब कुछ अचीव करे, जो तुझे चाहिए वो तुझे मिले, और गॉड ब्लेस you always, और तू जल्दी से घर आ जा। <laughs> तो ये तो होगी best wishes for my brother, क्योंकि उसका बर्थडे था आज। मेरे से एक साल ही छोटा है वो, जॉब करता है शिमला में, तो वहीं रहता है। अभी अपनी वाइफ के साथ आया हुआ था, कुछ टाइम बाद ही पहले ही गया है, तो उसको तो हो गया। तो आज एक छोटी सी बात, मुझे आपको एक और बात बतानी है गाइस। वो बात मैं वैसे किसी के साथ करना चाहती नहीं हूँ, क्योंकि मैं नहीं कंफर्टेबल होती और मैं वो कहते हैं हिम्मत नहीं होती मुझे ये बात करने की। तो बात ये है कि कुछ ये इसी मंथ के कुछ महीने कुछ दिन पहले ही आ, <laughs> फिर से वही बात आ गई, मैंने अपनी मम्मी को खोया था, मेरी मम्मी की डेथ हुई थी। तो अभी कुछ दिनों से मेरा मूड थोड़ा अपसेट था, क्योंकि वो वाली वो वाला टाइम जब वो जब डेट आती है ना, तो मुझे बड़ा ही ज़्यादा फिर से वो दिन याद आ जाता है। एक्चुअली मैं ये कहूँगी मुझे वो दिन याद आ जाता है और मैं फिर से वही चीज़ें याद करने लग पड़ती हूँ। तो एक मैं छोटा सा आपको किस्सा सुनाती हूँ। तो वो बात ये है, शायद मैं इमोशनल भी हो जाऊँ, उसके लिए रियली सॉरी। तो बात ये थी, जब एक बार मैं अपनी मम्मी से बड़ा ही ज़्यादा गुस्सा हो गई, उनसे बात करना भी छोड़ दी थी। तो मैंने जब उनसे बात करना छोड़ दी तो मैं उनके साथ खाना भी नहीं खाती थी। काफ़ी छोट काफ़ी छोटी तो क्या, मैं I think first year में थी, तो उनके साथ बात करना छोड़ दी थी, बात नहीं करती थी गुस्से में। और एक एक टाइम ऐसा था कि मैं उनके साथ खाना भी नहीं खाती, पता नहीं किस बात के लिए उन्होंने मुझे डांटा था और मैं उनसे काफ़ी नाराज़ हो गई थी। तो काफ़ी दिन हो गए मम्मी से बात नहीं कर रही थी, खाना भी मैं अपनी चाची और दादी के साथ ही खा रही थी। तो एक दिन घर में कुछ था I think, तो उस दिन उस दिन मम्मी मेरे रूम में आए, ऊपर मैं अपने रूम में थी, तो मम्मी जब मेरे रूम में आए तो वो खाना लेके आए थे साथ में, सॉरी, वो हाथ में प्लेट लेकर आए थे और उन्होंने मुझे कहा था कि मैं रोने लग पड़ी। उन्होंने मुझे कहा कि खा ले मेरे साथ, खा ले या मेरे सामने खा ले, जब मैं नहीं रहूँगी तो मुझे पता नहीं होगा तूने खाना खाया होगा या नहीं, तो मुझे शायद तो परवाह नहीं होगी, बट अभी तो मेरे सामने है, मुझे पता है तूने खाना नहीं खाया है। तो उस दिन मम्मी बड़ा ज़्यादा रोए थे और मैं भी बड़ा ज़्यादा रोई थी, क्योंकि पता नहीं वो क्या मोमेंट था। तो वो उन दिनों को आज भी मैं याद करती हूँ, जैसे कभी बार होता है ना कि मूड ऑफ होता है, शायद उन्हीं की याद की वजह से मेरे कभी कभी मूड ऑफ हो जाता है। तो उस दिन जब उन्होंने ये बात कही तो वो मुझे आज भी बात याद आती है, जब उन्होंने कहा था कि अभी मैं ज़िंदा हूँ ना तो मेरे साथ खा ले, मेरे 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 हाथों से खा ले, जब मैं कल को नहीं रहूँगी ना तब मुझे परवाह नहीं होगी तूने खाया या ना खाया है। तो I am really sorry. तो मैं आप सभी को सिर्फ एक ही बात कहना चाहती हूँ गाइज़ कि मैंने जो गलती की है आप प्लीज़ कभी ना करें। अपनी मम्मी पापा को फुली लव कीजिए, प्यार कीजिए, क्योंकि हम छोटे होते हैं ना तो हम नादानी में बड़ा कुछ कह जाते हैं कि हमें नहीं परवाह, हमें नहीं इनसे बात करनी, बट जब वो हमें छोड़ के चले जाते हैं ना तो हम वो जब मोमेंट मिस करते हैं तो हमें रियलाइज़ होता है कि हमने कितनी बड़ी गलती की है। आज मैं सोचती थी कि काश मैंने वो हरकतें ना की होती, उनको दुख ना दिया होता तो शायद वो शायद काश वो मेरे साथ होते। तो आप सभी को एक छोटा सा मैसेज दूंगी कि ये जो मोमेंट है ना आपको अपने पेरेंट्स के साथ दिया है गॉड ने, तो उसको प्लीज़ अच्छे से अच्छे से अपने फैमिली के साथ, अपनी मम्मी पापा के साथ इंजॉय कीजिए, क्योंकि जब वो नहीं रहेंगे ना आप चाहोगे कि उनसे बात करो, उनको ये बात बोलने की कोशिश करो कि मम्मी या पापा वो बात ऐसी नहीं थी जो हम आपको कहना चाहते थे। तो आज मैं भी पछताती हूँ क्योंकि मेरे साथ आप सभी को मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें बताया था कि किस तरह से वो मुझे छोड़ के गए थे। तो आज भी कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझे याद आती है और मैं सोचती हूँ कि काश मैंने ये ना किया होता तो काश वो मेरे साथ होते। तो वो उन्होंने मुझे कहा था कि अभी अभी तुम मत कर फाके, मतलब उनके बोलने का मतलब था कि तूने अभी खाना नहीं खाया है तो अभी मत कर, जब मैं नहीं रहूँगी तब तू ऐसा करना। तो मैं इस इन बातों को लेकर बड़ा गिल्टी फील करती हूँ कि मैंने क्यों अपनी मम्मी के साथ ऐसा किया था, क्यों उनको हर्ट किया था। लेकिन मैं अभी टीनेज थी, टीनेजर थी, अभी बच्ची थी, मुझे भी क्या पता था कि आने वाले टाइम मेरे साथ क्या होगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है गाइस, अपनों की रिस्पेक्ट करें, अपनी मम्मी पापा को प्यार करें। कल को वो ना होंगे तो आप उनको बड़ा मिस करोगे जैसा मैं करती हूँ। तो I hope मेरी बात समझोगे, और अगर प्लीज़ अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए गुड बाय।